नमस्कार, आप देख रहे हैं Darsh News. सुबह की खास बुलेटिन में आप सबका स्वागत है। तो चलिए सीधे बढ़ते हैं 10 बजे की 10 प्रमुख खबरों की ओर।
पहली खबर पुलिस महकमे से है, जहाँ बिहार पुलिस के छह वरिष्ठ आईपीएस अधिकारियों का नए पद पर तबादला कर दिया गया है। इसे लेकर गृह विभाग की ओर से अधिसूचना भी जारी कर दी गई है। तबादले की लिस्ट भी सामने आ गई है, जिसके मुताबिक अनुसार तकनीकी सेवाएँ एवं वितंतु के अपर पुलिस महानिदेशक सुनील कुमार झा को एससीआरबी व आधुनिकीकरण का अपर पुलिस महानिदेशक बनाया गया है। इसके साथ ही एससीआरबी एवं आधुनिकीकरण के अपर पुलिस महानिदेशक कमल किशोर सिंह को नागरिक सुरक्षा का अपर पुलिस महानिदेशक सह अपर आयुक्त बनाया गया है। दूसरी खबर सुल्तानगंज अगवानी घाट पुल टूटने से जुड़ा है। दरअसल पथ निर्माण विभाग ने सुल्तानगंज अगवानी घाट फोर लेन निर्माणाधीन पुल के स्ट्रक्चर गिरने पर निर्माण एजेंसी एसपी सिंगला को ब्लैक लिस्टेड करने की कार्रवाई शुरू कर दी है। अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत के मुताबिक एजेंसी को शो कॉज किया गया है। अगवानी घाट साइड में बचे एक और स्पैन को तुरंत तोड़ने और एजेंसी को गंगा नदी से पंद्रह दिनों में मलबा हटाने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही दोषियों को बख्शे नहीं जाने की बात कही है। साथ ही पुल को अब नए तरीके से डिजाइन किया जाएगा और फिर से निर्माण होगा। बढ़ते हैं तीसरे खबर की ओर, जहाँ नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा ने सुल्तानगंज अगवानी घाट पुल टूटने पर सीबीआई जाँच की मांग कर दी है। दरअसल नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा खगड़िया पहुँचे थे, जहाँ उन्होंने पूरे इलाके का जायजा लिया और कहा कि किस तरह घटिया सामग्री का इस्तेमाल पुल निर्माण में हो रहा था। सीबीआई या हाईकोर्ट के सिटिंग जज से इसकी जाँच होनी चाहिए। जब पुल 2015 में बना तब तेजस्वी यादव ही पथ निर्माण मंत्री थे। अब जब यह पुल गिरा तब भी तेजस्वी ही इस विभाग के मंत्री हैं। बढ़ते हैं चौथे खबर की ओर, जहाँ बिहार सरकार और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के बीच दो एमओयू साइन किए गए। दरअसल 30 मई को ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद की बैठक में दरभंगा और पूर्णिया हवाई अड्डों पर नए सिविल एनक्लेव के निर्माण के लिए एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया और बिहार सरकार के बीच एमओयू को स्वीकृति दी गई थी। इसी स्वीकृति के तहत ही यह एमओयू साइन किए गए। इस एमओयू के साइन होने से अब दरभंगा और पूर्णिया हवाई अड्डे के नए सिविल एनक्लेव के निर्माण का रास्ता साफ हो गया है। इसके तहत अब दोनों एयरपोर्ट पर नए टर्मिनल भवन के निर्माण का कार्य शुरू हो जाएगा। इससे जहाँ दरभंगा एयरपोर्ट पर सुविधाओं का विस्तार होगा, वहीं पूर्णिया एयरपोर्ट से हवाई सेवा शुरू करने की बाधा अब दूर हो जाएगी।
पांचवी खबर ये है कि एक तरफ जहां अगुवानी पुल टूटने के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कड़े आदेश दिए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी उन पर हमला करने से नहीं चूक रही है। दरअसल राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने सीएम नीतीश कुमार को निशाने पर लेते हुए पांच बड़े सवाल कर दिए हैं। सुशील कुमार मोदी ने कहा कि जो लोग प्रधानमंत्री और रेल मंत्री से बालासोर रेल दुर्घटना की जिम्मेदारी लेने की मांग कर रहे थे, वे क्या बिहार में निर्माणाधीन अगुवानी सुल्तानगंज महासेतु का एक हिस्सा फिर से ढह जाने की जिम्मेदारी लेंगे? क्या महासेतु मामले में मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री अपनी जिम्मेदारी स्वीकार करते हुए कोई कार्रवाई करेंगे? छठवीं खबर, बिहार में लोगों को गर्मी से राहत मिलने के कोई भी अभी आसार नहीं दिख रहे हैं। आज भी मौसम विभाग ने छह जिलों के लिए अलर्ट जारी कर दिया है। इन जिलों में अररिया, सुपौल और खगड़िया में भीषण उष्ण लहर, उमस वाली गर्मी के साथ लू चलने की संभावना है। तो वहीं अन्य तीन जिले शेखपुरा, भागलपुर और बांका में मध्यम उष्ण लहर, भीषण गर्मी के साथ लू के आसार है। इसके साथ ही अन्य जिलों के तापमान में भी गिरावट के कोई आसार नहीं दिख रहे हैं। पारा 40 डिग्री या फिर इसके आसपास ही रहने की संभावना है। सातवीं खबर यह है कि राजधानी पटना से रांची के बीच वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलाने का इंतजार अब जल्द ही खत्म होने वाला है। इस ट्रेन की आठ बोगियों वाला नया कार रैक आज पटना के राजेंद्र नगर रेलवे स्टेशन स्थित कोचिंग कॉम्प्लेक्स पहुंच जाएगा। इसके बाद इस ट्रेन का ट्रायल रन कराया जाएगा, फिर इसके परिचालन की तारीख तय होगी। फिलहाल जून के दूसरे हफ्ते में इस सेमी हाई स्पीड ट्रेन को चलाने की तैयारी है। उससे पहले पटना से रांची तक रेलवे ट्रैक पर संरक्षा मानकों को दुरुस्त किया जा रहा है। आठवीं खबर खेल जगत से जुड़ी है, जहां आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2023 का फाइनल मुकाबला 7 जून से भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला जाएगा। दोनों के बीच यह खिताबी जंग लंदन के ओवल में होगी। इस मैच को लेकर फैंस के अंदर काफी उत्साह देखने के लिए मिल रहा है। अब इस मैच को लेकर बड़ा अपडेट सामने आ गया है। दरअसल अब भारत में इस मुकाबले को फ्री में भी देख पाएंगे। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जाने वाले वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2023 के फाइनल मुकाबले का लाइव प्रसारण टीवी पर फ्री में दूरदर्शन के जरिए किया जाएगा। इस बात की जानकारी दूरदर्शन के आधिकारिक ट्विटर हैंडल के जरिए दी गई है।
नौवीं खबर, पिछले कुछ सालों में रिचार्ज प्लान महंगे हुए हैं। सभी टेलीकॉम कंपनियों ने रिचार्ज प्लान को महंगा कर दिया है। यहाँ तक कि अगर हर महीने रिचार्ज नहीं किया जाए तो सिम पर इनकमिंग और आउटगोइंग की सुविधा बंद कर दी जाती है। ऐसे में दो सिम कार्ड रखने वाले लोगों को कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में बीएसएनएल का सिम कार्ड आपको बड़ी राहत दे सकता है। दरअसल बाईस रुपए का ये रिचार्ज प्लान 90 दिन यानी कि तीन महीने की वैलिडिटी के साथ आता है। इसके तहत आपको कॉलिंग की सुविधा दी जाती है और तीन महीने तक आपका सिम एक्टिव रहेगा। इसके तहत कॉलिंग 30 पैसा प्रति मिनट एसटीडी और लोकल कॉलिंग की सुविधा मिलेगी, लेकिन फ्री इंटरनेट और फ्री कॉलिंग एसएमएस की फैसिलिटी नहीं मिलेगी। दसवीं खबर, बॉलीवुड के खिलाड़ी कहे जाने वाले अक्षय कुमार से जुड़ी है। अक्षय कुमार आए दिन अपनी किसी न किसी बात को लेकर लाइमलाइट में बने रहते हैं। इस बीच अक्षय कुमार को हाल ही में दिल्ली के जामा मस्जिद इलाके में देखा गया। इस एरिया में उनका जोरदार वेलकम हुआ। दरअसल अक्षय कुमार इन दिनों अपनी आने वाली फिल्म की शूटिंग में बिजी चल रहे हैं। इसी सिलसिले में एक्टर दिल्ली के जामा मस्जिद इलाके में गए। इस मौके पर एक्टर ने ग्रे कलर की शर्ट और नीले रंग की पैंट और चश्मा लगा रखा है। जामा मस्जिद इलाके में अक्षय कुमार को देखकर फैंस एक्साइटेड हो गए। अक्षय की एक झलक पाने के लिए फैंस की भीड़ उमड़ पड़ी और जोरदार तालियों और सीटियों के साथ उनका वेलकम किया गया।
तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही हम Twitter, Instagram और Facebook पर भी उपलब्ध है, तो वहां पे भी जाकर आप हमारे पेज को फॉलो कर सकते हैं।